भारत के लिए बुधवार का दिन बड़ा झटका लेकर आया। ओलंपिक में सिल्वर मेडल पक्का कर फाइनल में एंट्री करने वाली भारतीय पहलवान विनेश फोगाट को अयोग्य घोषित कर दिया गया है। इस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आईओए से इस मामले पर सख्त आपत्ति दर्ज करने को कहा है। पीएम मोदी ने इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के अध्यक्ष पीटी उषा से बात कर जानकारी मांगी है। पीएम मोदी ने ऐसी स्थिति में सभी विकल्पों पर विचार करने के लिए कहा है। इसके साथ ही पीएम मोदी ने विनेश फोगाट को अयोग्य ठहराने के मामले में पेरिस ओलंपिक समिति के समक्ष विरोध दर्ज करने को कहा है। इससे पहले पीएम ने विनेश के अयोग्य घोषित होने के बाद एक पोस्ट शेयर की थी। इस पोस्ट में उन्होंने विनेश के खेल की तारीफ करते हुए मेडल से चूक जाने पर दुख जताया था। उन्होंने कहा था कि विनेश, आप चैंपियनों के चैंपियन हो, आप भारत का गौरव हो और हर भारतीय के लिए प्रेरणा स्रोत हो। आज के झटके से दुख पहुंचा है। काश मैं शब्दों में बता पाता कि इस समय कितना मायूस हूं, लेकिन मुझे पता है कि आप फिर वापसी करोगी। चुनौतियों का डटकर सामना करना आपके स्वभाव में है। मजबूती से वापसी करो, हम सभी आपके साथ हैं। वहीं भारतीय ओलंपिक संघ ने कहा कि यह खेदजनक है कि भारतीय दल महिला कुश्ती 50 किलोग्राम वर्ग से विनेश फोगाट के अयोग्य घोषित होने की खबर साझा करता है और रात भर टीम की ओर से किए गए बेहतरीन प्रयासों के बावजूद आज सुबह उनका वजन 50 किलोग्राम से कुछ ग्राम अधिक था। इस समय दल की ओर से कोई और टिप्पणी नहीं की जाएगी। भारतीय दल आपसे विनेश की निजता का सम्मान करने का अनुरोध करता है। आपको बता दें, विनेश फोगाट को 50 किलोग्राम रेसलिंग में डिस्क्वालीफाई किया गया है। विनेश का वजन जब थोड़ा बढ़ा हुआ पाया गया तो उन्होंने इससे कम करने की कोशिश भी की थी, क्योंकि आज गोल्ड मेडल का इवेंट होना था, लेकिन वो तय मानक से ज्यादा पाया गया। विनेश कुमार को पेरिस ओलंपिक में अयोग्य घोषित किए जाने के बाद ये बताया गया तो उन, कि उनका वजन 50 किलोग्राम से मेल नहीं खा रहा था। उधर विनेश फोगाट बेहोश हो गई है। इसके बाद उनको पेरिस के एक अस्पताल में भर्ती करवाया गया। उनको आईवी फ्लड देने की कोशिश की गई। विनेश डिहाइड्रेशन के कारण अस्पताल में भर्ती की गई थी।